असलाम अलेकुम मैं जेर स्टूदेंट्स उमिद है कि आप सभी का हल्चाल गर्बार ठीक होगा बिफोर गोई इंटो टोडेश वीडियो लेक्चर आप कि इन दा लास्ट वीडियो लेक्चर वीडियो लेक्चर वी हो पूरूड आवर फिर्स्ट करनवर्स थॉम रिगार्द यह जो आज हमें थाम का वेप्रूव करना है जिसका वेप्रू करना है उस थाम का डेक्ट स्टेटमेट क्या है है किसी भी परलोग्राम में दून पिर अपोस्ट एंग्लिस होगे ठीक है होते हैं और होगे ठीक है तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम इसी थाम का करूर्स प्रूब करने वाले हैं करूर्स इसका क्या बनेगा सब्सक्राइब किसी भी क्वार्टे लेटरल में अगर अगर हमारे पास में टू प्यर्स आप अपोस्ट एंग्लिस एक्वाल इन मेजर होगे वह कोडिलेटर हमारा परलोग्राम होगा ठीक है चलिए गिवन में हमारे पास में कोडिलेटर है एबी सी जो मैंने यहाँ पर बनाके रखा है उसका रफ स्केच यां ड्राइंग मैंने इसकी बनाके रखी है और इट सिमुल लाइक परलोग्राम क्यूंकि अल्टिमेटल हम तो चाहते ही न बेटा इस कोडिलेटर को हम परलोग्राम ही दिखाए इसलिए इसका चाल डाल रहनसन बिल्कुल परलोग्राम की तरह होना चाहिए स्टार्टिंग में ठीक है इस नाउन इस Converse Tom का given में क्या है given a quadrilateral a quadrilateral q u ad मतलब short form of quadrilateral a b c d a b c d in which जिसमें हमें क्या दिया गया है जिसमें हमें दिया गया है two pair of it is opposite angles equal in major र्याणिके angle a और angle c equal यह equation मान लीजिए बेटा a है और दूसरा दूसरा हमें दिया गया है angle b is equal to angle d major of these two angles are equal चले मान लेते हैं यह हमारे पास में equation b है चीछ देखे बेटा इस थाम को प्रूफ करने के लिए हमारे पास में given काफी है अगर हमारे पास में given काफी है तो दूसरे के पास क्यों जाना क्यों हम करेंगे करेंगे नहीं करनी है चले अगर नहीं करनी है तो प्रूफ में डरेक्ट आते हैं इसका प्रूफ कैसे बनेगा देखे बेटा यह हमारे पास में हाँ बिल्कुल है किसी भी कोडिलेटर में हमने पड़ी थी एंगल्स हम प्रॉपर्टी ऑफ कोडिलेटर होल्ड होती हो हमें क्या बताता है सब में हमारे पास में कॉनिस्टंट के बराबर आता है जिसको हम जानते हैं वह कौन है डिया ये नौ इंव meanwhile खूल लेट्र लेटरल नो इन कौकल लेटरल न molotल लेटरल अबी सीड़ी tahu कि एगल संपॉर कर्छा म sovereign कमा हई है वह true इंगलset ऐद ऊनदेट हैंø क्वारे पास में स्पीस कूछ राहे हैं चल्ली यहां पे लिखता हूं मैं फिलशी एंग एंगल B प्लस एंगल C प्लस एंगल D is equal to 360 degree देखे बेटा इस को परलोग्राम दिखाने के लिए मैं इसको डिफ्निशन से ही पर्लोग्राम दृटी कि नगे किसी घ Sh connais एक लेक्रम यह को इक सब्सक्राइब रखना होना चाहिए यानि है ऑxi बरोग्राइब चाहिए AD और BC परलल होना चाहिए अगर यह दूनू कंडिशन है ज्यान कि इसके दूनू पिर आप अपोजिट साइड परलल होगे तो डिफिनिशन से यह कोडिलेटर हमारा परलोग्राम बन जाएगा वही हम काम करेंगे इसके दूनू पिर आप अपोजिट साइड एबी और डी सी बीसी और डी परलल दिखाएगे पहले मैं कोशिश करूँगा इस पूरी एकविशन में जो यह एंगल की एकविशन है इसमें हम एंगल प्रिटेन करेंगे मतलब इनको आई से रखेंगे जैसे यह है एंगल ए को एंगल यह अंगल भी ही रखेंगे लेकिन बेटा यह जो एंगल सी है we will replace it by angle A by means of equation first because जहां पर angle C वहां पर angle A हम रखेंगे और angle D को भी हम replace करेंगे in terms of angle B by means of equation second equation B ठीक है बेटा angle D के बदले angle B which is equal to 360 degree बेटा मेरा मुदावर मकसद यह है कि मैं इन दोनों line segments को parallel दिखाना चाहता हूं उसके लिए मैं क्या बताऊंगा यह दोनों line segment है यह भी इनका ट्रांसवर्सल है एंगल A और एंगल B कोई इंटेरर एंगलस है और इनका major किसी तरीकी से आएगा 180 तो यह allied angles यहां के supplementary होगे allied angles यहां कोई इंटेरर एंगलस supplementary बन जाएगे जब भी हमारे पास में किसी भी दो line को अगर pair of allied angles supplementary होती है तो line क्या बन जाती है पारलल बन जाती है इसलिए मैं angle A plus angle B किसी तरीक से 180 दिखाना चाहता हूं ठीक है बेटा चलिए इतना तो आपको समझ में आया तो काम की बात हमारे पास में एंगल A और एंगल B है एंगल C को मैंने A से रिप्लेस किया और एंगल D को B से रिप्लेस किया बाइन जो के हमारे पास में गिवन इस question में दिया गया सार क्या लिए क्या हम like terms को add कर सकते हैं क्यों नहीं एंगल A प्लस एंगल A यगा twice of angle A और angle B और angle B होगा that will be twice of angle B that will be equal to 360 degree can I take common two from these two terms that is twice of angle A and twice of angle B obviously we can take it common यहां पर आएगा two times angle A plus angle B that will be equal to 360 degree होगे तर बताए two यहां पर क्या है सर यह multiple में आगा right side में लाएंगे equation में क्या हो जाएगा सर मारे जाएगा किसको मारेगा मारेगा यह गोलिक इसको 360 degree 360 degree को यानिकि 360 इसको यहां पर नहीं लाएगे इसको इतना तकलीफ नहीं देगे इसको वही पर रहने देगे हम हवाबाज यहां पर करेंगे हवा में ही किंसलेशन होगे टू यहां पर मॉल्टिपल था एंगल A plus B के साथ जब यहां पर लाते करते हैं तो डिवाइड होता ना बेटा इसलिए हवाबाजी में ही हम क्या करेंगे बेटा इसको तकलीफ नहीं देगे इसको क्यंसलेशन करेंगे तो हमें क्या मिला बेटा हमें मिला एंगल A plus Angle B is equal to 180 degree चलिए मान लेते हैं यह equation first है क्या है equation first है अगर equation first है जरा बता है एंगल A plus Angle B हमें equation first बादाती है एंगल A plus Angle B 180 के बराबर है अगर आप देखेंगे बेटा यहां पर AD और BC दो क्पेल से A Bmaya इनका इनकी सब्सक्राइक घुल 집 करता है अंगल ए एंगल भी कोई इंटेरेर आइंगल सब्सक्राइब इंटेर सब्सक्राइब खुम इनकी उपर उसका जए बनती है क्या है that is like this that it is like this whenever two whenever we have two linus and a transversal cuts them so is that a pair of co-interior anglers yeah allied angles are supplementary then lines are definitely parallel what we have shown here that we have shown here that angle a plus angle B is equal to 180 degree but AD and BC are two line segments a react is their transversal a and angle a and angle B are co-interior angles they are allied angles and we have shown here that they are supplementary to each other what about this side AD and BC how they are related to each other so they will be parallel to each other it means that in this very quadrilator we have shown that one of one pair of it is opposed sides are parallel okay now AD and BC are two line segments AC and BC are two line segments and and what a react to their transversal AB act is their transversal transversal such that I sign the transversal such that angle a plus angle B is equal to 180 degree which is a pair of allied angles which is a pair of pair of allied angles so so by converse of the allied angles form what we have AD will be parallel to BC AD will be parallel to BC okay this is equation star equation number star beta both important take of the data I am going to tell you how to tell you how to tell you how to tell you how to tell you equation to angle a plus angle B plus angle C plus angle D and angle some property of a quadrilator and we have to tell you how to tell you equation C we have what we have sir we have angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 360 degree what we will do here is that we have angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 360 degree so that you need Ab 당 blew an angle c was equal CL is equal to 57 degree angle A and L and I will replace FMC in terms of Inter selling video D and D that you have to have an angle B k23 would like to maintain and energy I would like to make here these two angles allied angles supplementary for that I will replace B by D angle B के बदले हम लिखेंगे वेटा angle D angle C के बदले angle A को retain करना चाहते है अगर A को retain करना चाहते है बोलो C को किस से replace करेंगे एसे और हम given से कर सकते हैं angle C के बदले angle A लिखेंगे और angle D को D ही रहने देगे चलिए वाएगा 360 degree फिर से वही वाली बात two times angle A plus two times angle D is equal to 360 degree which implies that we can take two common by means of distributed property of multiplication or addition of real numbers that is equal to 360 degree मेटा फिर से two multiple है वहां पे क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा तकलिफ नहीं देगे विकास हमें किसी को तकलिफ देने में खुशी नहीं होगी बेटा 280 आएगा which implies that angle A plus angle D किसके बरावर आएगा angle A plus angle D is equal to 180 degree देखे वेटा equation second इसको लिखेंगे angle A plus angle B जब हमने 180 के बरावर दिखाए था उसको हमने equation first रप्रेजंट किया था angle A plus angle D हमने equation 180 degree के बरावर है लेकिन हमने इस equation को रप्रेजंट किया by means of equation second ठीक है अब देखे वेटा क्या A B और D C 2 line segments है बिल्कुल है क्या A D इनका transversal है बिल्कुल है क्या angle A और angle D light angles है या कोई interior angles या angles on the same side of transversal है हां है कैसे है sir supplementary line is क्या होगी sir parallel होगी ठीक है तो हम क्या करेंगे हम करेंगे फिर से हम बताएंगे यह now A B and D C are two line segments AD act is their transversal जैसे यहां पर दिखिया था now AD and AD and DC are two line segments AD act is their transversal AD act is their transversal such that angle A plus angle D is equal to 180 degrees therefore this AB will be parallel to DC ठीक है as in ठीक है हम क्या लिख सकते है so मैं अब उस सभी lines नहीं लिखूंगा if you want me to write down you can write down on your notebooks बिल्कुल यह copy करना है लेकिन यहां पर AC और BC नहीं बताना है AC और A not AC this is not AC no AC not AC this was now BC BC AD it is AD sir it is AD जैसे मैंने लिखा था यहां पर AD and BC are two line segments आपको यहां पर लिखना पड़ेगा AB and DCR जैसे मैं लिखता हूं now now AB and DC AB and DC are two line segments are two line segments are two line segments and AD act is the transversal AD act is the air act is the air the air transversal transversal such that is I n ka transversal such that angle A plus D angle A plus D 180 from equation second and angle A plus angle D is equal to 180 degree which is the pair of alloyed angles which is a pair of pair of allied angles allied angles so क्या होगा सर अगर यह पियार अप एलाइड अगल से AB और DC parallel होगी AD will be parallel to DC ठीके पेटा यह कूशन double star लिखेंगे क्या लिखेंगे double star मेरे बता है था आपको मुझे तारों में बहुत दिल्चेस पी इसलिए तारे वाली equation और double तारे वाली equation को देखो तारे वाली equation हमें क्या बताती है याइनके star equation हमें इक और्वे करती है कि हमारे इस कॉड़िएटर ABCD में AD side BC side को parallel है है के नहीं दबल तारे वाली याइनके double star equation हमें बताती है इसी इसी कॉड़िएटर का AB side और DC side parallel है बोले बेटा एक और्वेटर कैसा है सर स्टार और double star हमें बता दे को अपोज़ेटर आइसा है कि इसमें टूप यह आप आप पोज़ेट साइड पर लें बो क्या होगा बाइडिफिनिशन यह तो पार्लोग्रा मन जाएगा इस तरीके से हमारी थाम का प्रूफ हो गया चले पता चला we come to know we come to know we come to know that we come to know that we come to know that quadrilateral quadrilateral a b c d has two peers two peer ya peer lichhenge two peer of it is opposite sides of it is opposite opposite side is parallel therefore by definition by definition quadrilateral a b c d is a parallelogram hope you understood it यहां पर आप कन्फूज नहीं हो थे ओर सथ हुआ था यहां पर मुझे मैंने मुझे बताना था a d और b c दो लाइन सेग्मेंट से और a b इनका ट्रांस्वर्सल है एंगल a और एंगल भी दोने एंगल अलाइड एंगल से और दो पर्लोग्राम की हुए नारक बहुत हम का कंवर्स करने वाल है जिसमें कि अगर पर्लोग्राम की डायगिलनेउस क्या करती है ठीक है पर्लोग्राम की द्धा डायगंलस् झाल झाल झाल